सुशान सिंग राजपूत केस में डॉक्टर के बयान को लेकर जो बाते हो रही है अब उसमें डॉक्टर ने खुद अपने सोचल मीडिया पर एक बहुत बड़ा खुलासा किया है क्या कह रही है वो डॉक्टर मैं आपको बताती हूँ लेकिन अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिए बहुत बड़े बड़े पब्लिकेशन्स में इस तरह की खबरे आई कि डॉक्टर ने बयान दिया है और उसके बाद जो है डॉक्टर केरसी चावड़ा उन्हें लगा कि यह सही मौका है खुदी आगे आकर हर चीजों पर खुलासा किया जाए और बताया जाए कि सच क्या है उन्होंने कहा है उन्होंने कहा कि जिस तरह के बयान चल रही है कि मैंने बयान दिया है उसके बाद हर कोई जो यह सोच रहा है कि डॉक्टर केरसी चावड़ा किस तरह के डॉक्टर है किस तरह के थेरेपिस्ट है जो अपने क्लाइंट की बातों को जो इस तरह से डिस्क्लो मीडिया में हो रही है उन्होंने एक स्क्रीन शॉट भी लगाया है पुलिस इंस्पेक्टर का DCP अभिशेक का ही जो कि इसकी जांच कर रही है जिसमें एक मीडिया वाले ने उनसे पूछा कि क्या आप जांच जो डॉक्टर का बयान आ रहा है वो सही है या नहीं है तो उसके reply में अभिशेक्तरी मुखे ने लिखा कि हमने अभी तक डॉक्टर को बुलाया ही नहीं और कल भी जो है इस तरह की बाते आई थी कि डॉक्टर जो 14 लोगों की लिस्ट दी गई थी दुपेर को अभिशेक्तरी मुखे ने जो मैंने भी आपको बताई थी उसमें डॉ करके बताती हूँ, I have not even made a statement, it is incredible how much filth there is in the media, Dr. Chavra the infamous one has done nothing that could have caused so much of anguish and heartache in people, Dr. Chavra is professional, who is ethical, Dr. Chavra is known to maintain confidentiality, I hope this also goes far and wide, तो उन्होंने पूरा पोस्ट जो है किया है और बताया कि मैंने कोई statement नहीं दिया है, कि ये कल दोपहर का पोस्ट है, तो मुझे लगता है कि जो डॉक्टर के बयान की बाते आ रही है, हाला कि सबसे पहले जो है, मैं सबसे पहले होने का तो दावा नहीं करूँगी, लेकिन बहुत बड़े-बड़े publications में एक खबर आई थी, Times of India ने अपने वो article भी remove कर दिया और उसके बाद जो है, डॉक्टर चावडा ने अब खुद इस बात को clear किया है, केरसी चावडा ने कि उन्होंने जो है, इस तरह का कोई बयान दर्ज नहीं कराया है